फ्रेंड्स, आज बाजार की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई, लेकिन क्लोजिंग गिरावट के साथ में हुई। इसके पीछे क्या वजह है, क्यों बाजार में अभी भी दबाव बना हुआ है, क्यों बाजार तेजी के साथ आगे नहीं बढ़ पा रहा है? तो बहुत सारी निगेटिव रीजन भी है बाजार के लिए और कुछ पॉजिटिव रीजन भी है। तो उन सारे रीजन को डिस्कस करेंगे जिससे हमें समझ में आएगा कि आगे हमें क्या करना चाहिए, बाजार में आगे क्या संभावना बन सकती है। कुछ रिसर्च एनालिस्टों की राय भी निकल के आ रही है स्टॉक के बारे में जिनमें आप निवेश कर सकते हो। कुछ ऐसे सेक्टर है जिनमें अगर आप इस समय इन्वेस्टमेंट करते हो तो आने वाले समय में आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो बाजार की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। गोल्ड की प्राइस से लेकर आपको डॉलर की प्राइस और किस स्टॉक ने कितना कमाल किया और कौन से स्टॉक गिरावट के साथ आगे रहे, आने वाले समय में किस सेक्टर में तेजी बन सकती है, सारी बातें आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो पूरा वीडियो देखे, स्किप न करें, एक एक जानकारी आपके काम की है। बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जिनमें अगर आप निवेश करते हो तो आने वाले समय में आपको बहुत ही शानदार रिटर्न मिल सकता है। इस डिप में वो खरीदारी का मौका बन रहा है। तो सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बीएसई सेंसेक्स की बात कर लेते हैं। तो शुरुआत हुई 58,198 पर, हाई बना 58,416 का, लो है 57,568 का, अंत में 57,684 पर क्लोजिंग रही, यानी 304 पॉइंट की गिरावट, 0.53% गिरा सेंसेक्स। और इंट्राडे में देखें तो कम से कम 1000 पॉइंट की हमें गिरावट देखने को मिली। अब निफ्टी नेक्स्ट 50 की बात करें तो 0.22% तेज था, Nifty 100 0.30% down, Nifty 200 0.19% down, Nifty 500 0.20% down, Nifty mid cap 50 0.52% up, Nifty mid cap 100 0.55% up और Nifty small cap 100 0.21% down, Nifty India VX 2.81% up और Nifty mid cap 150 0.35% up, Nifty small cap 50 0.04% down, Nifty small cap 250 0.15% down और Nifty mid small 400 0.19% up. तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आज निफ्टी मिड कैप में अच्छी खासी थोड़ी सी तेजी हमें देखने को मिली और स्मॉल कैप में थोड़ी सी मामूली, लेकिन निफ्टी के आज बड़े शेयरों में गिरावट देखने को मिली। अब अलग अलग सेक्टरल इंडेक्स देखें हम तो यहाँ पे आपको निफ्टी बैंक में 0.55% की गिरावट देखने को मिली, निफ्टी ऑटो 1.04% की बड़ी गिरावट हुई, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विस में 0.88% की गिरावट, निफ्टी एफएमसीजी सेक्टर में 0.27% की गिरावट, लेकिन निफ्टी आईटी आज 0.03% अप था, निफ्टी मीडिया में 0.21% की तेजी और निफ्टी मेटल तो आज दौड़ा 1.21% up, Nifty pharma 0.42% up, Nifty PSU bank 0.50% की गिरावट, निफ्टी प्राइवेट बैंक में 0.47% की गिरावट और निफ्टी रियल्टी में 0.35% की गिरावट। तो आज चार सेक्टर थे जो ग्रीन थे, जिसमें सबसे शानदार दौड़ा आज निफ्टी मेटल और इसके पीछे वजह है क्रूड ऑयल की बढ़त।
इंटरनेशनल मार्केट देखें तो बहुत ज़्यादा गिरावट वहाँ पे भी बनी हुई है। अब आप देखो डाउ जोन तो 0.75 परसेंट की गिरावट है, एस एन पी 500 की भी 0.75 परसेंट की गिरावट, नैस्डैक में 1.11 परसेंट की गिरावट, रसेल 2000 इंडेक्स में 0.5 परसेंट की गिरावट, खाली एक्सवाई में आज शानदार 2.33 परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। तो इंटरनेशनल मार्केट भी दबाव में है और इसके पीछे वजह बनी है crude oil. W T I crude की बात करें तो 114 पर पहुंच चुका है, जहां पे 4.60 परसेंट की तेजी देखने को मिली है और पिछले 3-4 दिन से लगातार क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ रही है। ब्रेंट क्रूड की बात करें तो 120 पर आ चुका है, जहां पे 4.68 परसेंट की तेजी है। तो लगातार फिर से क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ने लगी है, ये बाजार के लिए चिंता की बात है। अब गोल्ड की प्राइस देखें तो 10 ग्राम 24 कैरेट गोल्ड की प्राइस 53,245 की आज की है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो फ्रेंड्स प्राइस कल भी यहाँ पे गई थी, यानी 22 मार्च को भी आप देखोगे तो 53,310 तक प्राइस गई थी और फिर आज प्राइस नीचे भी आई थी कम से कम 52,900 पर। तो लगभग गोल्ड की प्राइस वहीं पर है, आप देखोगे स्टेबल प्राइस है। अब डॉलर की बात करें तो डॉलर के सामने इंडियन रुपीज़ की प्राइस फिलहाल 76.46 प्राइस है एक डॉलर की प्राइस। तो रुपीज़ भी लगभग वहीं पर है जहाँ पे दो दिन से ट्रेड कर रहा है। अगर कल देखें तो कल भी इसने 76.43 की हाई बनाई थी और कल का जो लो बना था वो था 75.999 का। तो फिलहाल रुपीज़ और गोल्ड दोनों एक जगह पे ही है, उसमें कोई बड़ी अप डाउन देखने को नहीं मिल रही है। लेकिन आगे बढ़ने वाले शेयर कम थे और गिरने वाले शेयर ज़्यादा थे, ये आपको खास ध्यान रखना है। अगर हम बाजार के विनर देखें तो हिंदाल्को इंडस्ट्रीज निकल कर आया, जहाँ पे 2.53 परसेंट की तेजी थी। डॉक्टर रेड्डीज लैब में 2.41 परसेंट की तेजी, Divi's lab 2.36 percent up, Tata steel 2.23 percent up, UPL 1.66 percent up. तो फार्मा सेक्टर कल गिरा था, आज तेजी से फिर बढ़ा। अब लूजर देखें तो एचडीएफसी बैंक था, जहाँ पे 2.35 परसेंट की गिरावट, कोटक महिंद्रा बैंक में 2.11 परसेंट की गिरावट, भारती एयरटेल 1.99 परसेंट की down, Britannia industries 1.7 percent down, Cipla में 1.76 परसेंट की गिरावट। तो आज बैंकिंग सेक्टर और आपको फार्मा सेक्टर में गिरावट होती हुई दिखाई देगी। अच्छी बात यह है कि आज के जो लेटेस्ट डाटा उसके हिसाब से एफआई ने आज खरीदारी की है। आज एफआईआई ने ten thousand two hundred twenty three crore rupees की खरीदारी की है और सामने nine thousand seven hundred forty crore rupees का उन्होंने माल बेचा है। तो इस तरह से उन्होंने four hundred eighty one crore rupees का नया माल आज खरीदा है। तो इस आप काफ़ी दिन से जो सेलर बने हुए तो धीरे धीरे भले थोड़ी सी भले कम क्वांटिटी है, लेकिन एफ आई खरीदारी कर रहे हैं। लेकिन सामने हमारे जो बड़े फंड हाउस है वो अब प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। तो four thousand six hundred fifty three crore rupees का आज नया निवेश किया, लेकिन सामने उन्होंने four thousand nine hundred forty seven crore rupees का माल बेचा। तो इस तरह से उन्होंने two hundred ninety four crore rupees का आज माल बेचा है। तो एफ आई ने आज बाजार को संभालने की कोशिश की, लेकिन हमारे बड़े फंड हाउस ने आज बिकवाली की और इस वजह से आज हमें गिरावट देखने को मिली। अब एक अच्छी खबर निकल के आ रही है इंडिया ने अपना जो फोर अरब डॉलर का जो गुड्स एक्सपोर्ट का टारगेट था उसको नौ दिन पहले ही पूरा कर लिया। इसका मतलब ये हुआ कि हर घंटे कम से कम 4.6 करोड़ डॉलर की गुड्स का एक्सपोर्ट इंडिया ने किया। तो ये एक टारगेट को अचीव कर लिया। अच्छी बात है इंडिया के लिए कि गुड़ का एक्सपोर्ट उनका तेज़ी से बढ़ रहा है। अब यहाँ पे लगातार पेट्रोल डीजल की प्राइस बढ़नी शुरू हो गई है। कल भी 80 पैसे बढ़ी थी और आज भी 80 पैसे प्राइस बढ़ी है। तो धीरे धीरे अब प्राइस की बढ़नी शुरू हो गई है। ये थोड़ी चिंता की जनक बात है और इसीलिए बाजार में थोड़ी सी दबाव बनी हुई है। एक बड़ी खबर और निकल के आ रही है, टेस्ला को टक्कर देने के लिए अमेरिका के गुजराती अब गुजरात में भी टेस्ला की टक्कर की इलेक्ट्रिक कार बनाने जा रहे हैं और इसके लिए वो प्लांट यहाँ पे गुजरात में लगाने जा रहे हैं। तो ये कंपनी जो है ये यूएस बेस्ड कंपनी है और ट्राइटन नाम से ये कंपनी है जो अब यहाँ पे टेस्ला की टक्कर की कार बनाएगी। तो बहुत ही मजबूत कार है और ये इसके लिए ऑलरेडी वो गुजरात में आए थे और उन्होंने ऑलरेडी एक एग्रीमेंट साइन कर लिया है गुजरात सरकार के साथ में। तो 600 एकड़ की ज़मीन में कम से कम 90 लाख वर्ग फुट में ये एक बहुत ही लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगने वाला है। इनकी खासियत ये है कि सिर्फ ये कार ही नहीं बनाते बल्कि ये ट्रक भी बनाते, बहुत ही ईवी व्हीकल के हैवी शानदार ट्रक बनाते हैं और साथ में डिफेंस व्हीकल भी बनाते हैं। तो ये प्लांट गुजरात में लगने वाला अपने हिंदुस्तान के लिए अच्छी बात है क्योंकि टेस्ला की टक्कर की कार मिलेगी हमें और वो भी यहाँ पे इंडिया की बनी हुई। और जो एक खबर निकल कर आई थी कि एमडीएच बिकने वाला है, तो वो खबर को झूठा बताया गया है कंपनी की तरफ से। उनका कहना है कि ये ख-, जो खबर है बुरी तरह से मनगढ़ंत है, हम अपनी कंपनी नहीं बेचने जा रहे हैं, उनकी तरफ से क्लेरिफिकेशन आ चुका है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि बाजार में अप डाउन तो जारी है, लेकिन एक तरह से देखें तो बाजार ने अपना बॉटम बना लिया। अब बड़ी गिरावट की संभावना नहीं है क्योंकि एफ I I लौट आए, वो धीरे धीरे खरीदारी शुरू कर चुके हैं। तो बाजार में हमें एक तरफा गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। तो ऐसे में क्वालिटी स्टॉक में दाव लगाना चाहिए। तो जो रिसर्च एनालिस्टों की राय के हिसाब से हम देखते हैं तो स्टार हेल्थ को खरीदने की सलाह दी जा रही है। ये आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से उनकी सलाह है कि आपको स्टार हेल्थ में निवेश करना चाहिए। काफ़ी अच्छा लग रहा है स्टॉक, आने वाले समय में ये आपको निवेश को तेज़ी से बढ़ा सकता है। दूसरी तरफ फ्रेंड्स डाटा पैटर्न्स के बारे में खरीदारी की सलाह दी जा रही है जेएम फाइनेंशियल की तरफ से और उन्होंने इसका एट हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट तय किया है, तो आप उसमें निवेश कर सकते हैं डाटा पैटर्न्स में। और फ्रेंड्स दूसरी तरफ एक्सिस सिक्योरिटीज़ की तरफ से सिप्ला में खरीदारी की राय दी जा रही है, उनका कहना है कि आपको सिप्ला में खरीदारी करनी चाहिए। और फ्रेंड्स सेंट्रम ब्रोकिंग की तरफ से आदित्य बिरला कैपिटल में निवेश की सलाह दी गई है कि आपको इस समय निवेश करना चाहिए, काफ़ी फेयर वैल्यू में मिल रहा है। तो ये कुछ स्टॉक है जिनमें आप दाव लगा सकते हैं और आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न भी मिल सकता है। और फ्रेंड्स मैंने भी आपको दो चार स्टॉक सजेस्ट किए थे, काफ़ी अच्छा रिटर्न दे चुके हैं। मैंने आपको रिलायंस में निवेश की सलाह दी थी, बहुत ही शानदार दौड़ रहा है रिलायंस। टाटा पावर में भी कहा था, काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न दे चुके हैं और इस समय तेजी में इन स्टॉक में आपको दाव लगाना चाहिए। एक अदानी पावर में भी आपको ध्यान देना चाहिए। अदानी पावर में बड़ी हलचल शुरू हो चुकी है। अदानी ग्रुप की बहुत सारी कंपनियों को मर्जर किया जा सकता है अदानी पावर के अंदर, तो इसलिए आपको अदानी पावर में निवेश के बारे में सोचना चाहिए। अब एक बार हम निफ्टी के लेवल देख लेते हैं, सपोर्ट देख लेते हैं।
फिलहाल निफ्टी फिफ्टी 17,245 पर है। अगर गिरावट होती है तो जो पहला सपोर्ट निकल के आएगा निफ्टी फिफ्टी का वो है 17,103 का। ये टूटता है तो फिर 16,890 तक जा सकता है निफ्टी फिफ्टी। तीसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 16,774 का है। अगर पॉजिटिव माहौल बना तो फर्स्ट रेजिस्टेंस मिलेगा इसको 17,431 का। इसको ब्रेक कर लिया तो फिर 17,546 का इस तरह देखने को मिलेगा। यहाँ तक अगर निफ्टी फिफ्टी पहुंच गया तो फिर 17,759 तक जा सकता है। तो बिल्कुल 17,800 के आसपास जाने को तैयार है निफ्टी फिफ्टी। और अब ये ध्यान रखना है आपको कि एक तरफा तेजी तो फिलहाल आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन बाजार में बड़ी गिरावट भी नहीं बनेगी। तो ऐसे में आपको क्वालिटी स्टॉक में दाव लगाना चाहिए। फिलहाल लार्ज कैप ही दौड़ रहे हैं तो आपको भी लार्ज कैप के अच्छे स्टॉक में निवेश कर लेना चाहिए। आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। अभी फिलहाल बाजार की संभावना ऐसी है कि हम इसे प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे कि कल बड़ी तेजी बनती है या फिर बड़ी गिरावट बनती है। अभी सारे के सारे जो रीजन है वो फिलहाल थोड़े निगेटिव भी बने हुए हैं, क्योंकि पेट्रोल डीजल की प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ेगी अब, क्योंकि क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ रही है। तो थोड़ा सा बाजार के लिए दबाव है। अभी भी रसिया यूक्रेन का युद्ध तो वैसे ही जारी है और लगातार परमाणु की धमकी भी दी जा रही है, तो चिंता तो बनी हुई है। लेकिन हमारे लिए सबसे अच्छी बात यह है कि गोल्ड की प्राइस थमी हुई है, इस वजह से गोल्ड में प्राइस जा, इन्वेस्टमेंट जाने की थोड़ी संभावना कम है। साथ में एफ आई इन्वेस्टमेंट करने लगे, ये एक अच्छी बात है, तो निवेश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.